Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। कक्षा 12 इतिहास का पाठ 5 यानी कि यात्रियों के नजरिए या यात्रियों के नजरिए से ये महत्वपूर्ण चैप्टर के हमने सभी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखे और इसी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की कड़ी में आज एक और महत्वपूर्ण टॉपिक मैं लेकर उपस्थित हूं और वो है फ्रांस्वा बर्नियर। यानी जिन तीन महत्वपूर्ण यात्रियों की चर्चा हम कर रहे थे वो जैसे al biruni, इसके बाद ibn battuta और आज हम चर्चा करेंगे इस चैप्टर में फ्रांस्वा बर्नियर की, जिसने भारत की यात्रा की और यात्रा के दौरान जो उसने वृत्तांत लिखे उसमें क्या क्या विशेषताएं हैं और कौन कौन सी महत्वपूर्ण बातें लिखी गई हैं। पर उससे पहले कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करें, एक और बेहद खास जानकारी ये है कि Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा निःशुल्क पा सकते हैं। आप किसी स्टेट बोर्ड से पढ़ रहे हैं यानी MP board, UP board, Bihar board, Haryana board, किसी भी बोर्ड से, या आप सीबीएसई बोर्ड की पढ़ाई कर रहे हैं, सारा का सारा सिलेबस आपको विधिवत हर सब्जेक्ट हर चैप्टर का यहां पर हिंदी माध्यम में निःशुल्क प्रोवाइड किया जाता है, जिसके लिए आपको कभी कोई पेड सब्सक्रिप्शन या पैसा भर के पढ़ाई करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन के साथ शुरू करते हैं ये महत्वपूर्ण टॉपिक और फ्रांस्वा बर्नियर साहब के बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। अब देखिए, मैंने आपको दो ऑलरेडी महत्वपूर्ण यात्रियों के बारे में चर्चा कर ली है, जिसमें हमने al biruni का किताबुल हिंद देख लिया और ibn battuta का रिहला देख लिया। हमने अब तक जब इन दो यात्रियों को देखा, उनके वृत्तांतों से थोड़ा सा भिन्न इनका वृत्तांत आपको दिखाई पड़ेगा। किन मामलों में? तो उन्होंने दो तीन चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट करी। एक तो दोनों ने दार्शनिक पक्षों को थोड़ा ज्यादा जोर दिया, इनका दार्शनिक पक्ष थोड़ा सा कमजोर होगा, वो ये पेशे से चिकित्सक हैं और बात करेंगे पर उतनी गहराई से नहीं। दूसरा, उन दोनों लोगों ने रोचकता और अनूठापन अपने वृत्तांत में दिखाया था। कोई कोई छोटी छोटी बातें जो बड़ी रोचक लगती थी, बड़ी अलग लगती थी, बड़ा अनूठा लगता था। बर्नियर साहब की इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। बर्नियर साहब का मुख्य उद्देश्य रहेगा कि भारत की समस्या या भारत की स्थिति को यूरोप के साथ तुलना करें और निन्यानवे दशमलव नौ नौ दो परसेंट जगहों पर उन्होंने भारत की दशा वहां से दयनीय, खराब और बहुत ही नाजुक स्थिति में पाई है। इन्होंने एक तरह से समालोचनात्मक या आप कह सकते हैं कि पूर्ण रूप से आलोचनात्मक विवरण किया है, हर स्थिति को बहुत खराब बताया है और आ, मुगल दरबार की स्थितियों को जाहिर किया है। खास करके शाहजहां के आसपास के काल में ये भारत है, उन्होंने औरंगजेब को भी देखा, दारा शिकोह को देखा और उस समय की स्थितियों का वर्णन यहाँ पे किया। और जहां पहले के यात्रियों ने शहरों को समृद्ध भारत की स्थिति की आर्थिक संपन्नता दर्शाई है, इन्होंने भारतीयों की स्थिति को दरिद्रता कहकर पुकारा है। तो आइए थोड़ा सा इस महान व्यक्तित्व के बारे में चर्चा करते हैं और थोड़ी सी जानने की कोशिश करते हैं। अब फ्रांस्वा बर्नियर जो थे ये विशेष रूप से यूरोपीय यात्री थे और फ्रांस के रहने वाले थे। तो सत्रहवीं शताब्दी में भारत आने वाले यूरोपीय यात्री में फ्रांस्वा बर्नियर का नाम उल्लेखनीय है। हमें भी पता है कि चौदह सौ अट्ठानवे में चौदह में पहली बार भारत में कौन आया? वास्को डिगामा, जो पुर्तगाली था। यानी यूरोपियों का आगमन जो है वो इसके बाद धीरे धीरे भारत में शुरू हो जाता है। उसके बाद फिर जहांगीर के दरबार में, अकबर के दरबार में काफी लोग आते जाते रहते हैं। और इसी कड़ी में एक यात्री बनकर फ्रांस्वा बर्नियर भी आता है जब मुगल कालीन शासन चल रहा होता है। और अलग अलग यात्रियों ने अपने बारे में, भारत के बारे में अलग अलग राय रखी है। उसी क्रम में ये भी राय आती है। 1600 में ईस्ट इंडिया कंपनी बनती है, फिर फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी बनती है। और फ्रांस का रहने वाला जो ये व्यक्ति है, इसका जो वृत्तांत है ये भी बहुत उल्लेखनीय है, महत्वपूर्ण है। तो यूरोपीय यात्री में फ्रांस्वा बर्नियर का नाम प्रमुख रूप से उल्लेखनीय है। बर्नियर एक चिकित्सक, ध्यान रखिए, ये जो चिकित्सक वाली क्वालिटी थी इसने इसको मदद की यहाँ के मुगल शासन में निवास करने के लिए, क्योंकि इसने क्या किया कि दारा शिकोह जो जो शाहजहां का लड़का था, बड़ा पुत्र था, उसका चिकित्सक बन के नौकरी करने लगा। तो बर्नियर एक चिकित्सक, राजनैतिक, दार्शनिक और इतिहासकार था। उसका जन्म 1620 ईस्वी के फ्रांस के गांव जोई नामक जोई के कृषक परिवार में हुआ था। ठीक बात है। उसने औषधि विज्ञान की उच्च शिक्षा प्राप्त की और फिर वह मिस्र की यात्रा पर निकल पड़ा, जहां उसने कुछ समय व्यतीत किया। तो वो फ्रांस से निकलता है, इजिप्ट, मिस्र पहुंचता है, कुछ समय व्यतीत करने के बाद वो भारत भी पहुंचता है। फिर वो भारत के निकला और सोलह सौ छप्पन में भारत पहुंच गया और सोलह सौ अड़सठ ईस्वी यानी लगभग 12 वर्षों तक वो कहाँ रहा, भारत में रहा है। तो ये जैसा हम हर यात्री के बारे में पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीजें देखते हैं, इस कड़ी में आप ये देख सकते हैं। और यहां पर इसकी भेंट मुगल सम्राट शाहजहां के बड़े पुत्र दारा शिकोह से हुई। दारा शिकोह, वैसे तो मुगल काल पढ़ेंगे तो खैर इतना डिटेल में हमें राजाओं के बारे में नहीं पढ़ना है, लेकिन हाँ, शाहजहां का पुत्र दारा शिकोह जो था वो एक कहा जाता है इतिहास में कि सहिष्णु व्यक्ति था, सभी धर्मों को मानने समझने वाला था, उपनिषद वगैरह का बड़ा अच्छा ज्ञान था उसे, और वो इतना कट्टरवादी नहीं था। और उसका प्रयास भी था कि शाहजहां के बाद वो गद्दी पर बैठे, पर ऐसा उसे सफलता मिली नहीं, औरंगजेब को सफलता मिली थी। और दारा शिकोह के ही चिकित्सक के रूप में उसके साथ साथ ये काम करता रहा। इसने दारा शिकोह का पतन भी देखा, जब उसे घुमाया गया नगर में बंदी बनाकर, सारी चीजें उसने देखी बर्नियर ने। दारा शिकोह बर्नियर के व्यक्तित्व से प्रभावित हुआ और उसने अपना चिकित्सक नियुक्त कर लिया, तो दारा शिकोह के साथ ही रहने लगा। दारा शिकोह के पतन के बाद वह मुगल दरबार के एक आर्मीनियाई अमीर दानिशमंद खान के साथ बुद्धिजीवी और वैज्ञानिक के रूप में रहने लगा। तो कुल मिला के इसका जो तरीका रहता था वो ये कि किसी एक व्यक्ति का हाथ पकड़ो, उसके साथ साथ चलते रहो। तो जब दारा शिकोह का पतन हो गया तो जो आर्मीनियाई अमीर व्यक्ति था दानिशमंद खान, उसके साथ ही रहने लगा। इसी दौरान बर्नियर ने दिल्ली, लाहौर, कश्मीर और कई स्थानों की महत्वपूर्ण यात्राएं की और यात्राओं के दौरान फिर उन्होंने सारी बातें बताई। कश्मीर पर उसने काफी पॉजिटिव लिखा, लिखा कि कश्मीर अतुलनीय है, कश्मीर बड़ा सुंदर जगह है। बर्नियर की भारत यात्रा का वृत्तांत सोलह सौ सत्तर इकहत्तर में फ्रांस में एक डायरी में छपा था और इनकी एक पुस्तक का भी नाम है इंपॉर्टेंट, जिसको हम देखेंगे अभी आगे, ट्रेवल इनटू मुगल एम्पायर के नाम से।
बर्नियर के वृत्तांत की लोकप्रियता का अनुमान लगाया जा सकता है कि 70 से 72 के बीच आठ बार इसका पुनर्मुद्रण हुआ, यानी कि बार बार छापा गया उसको। फिर अंग्रेजी भाषा में भी इसका तीन तीन बार पुनर्मुद्रण हुआ। तो जो चीज वृत्तांत के रूप में वो भारत से कलेक्ट करके ले गया, जो चीज उसने छापी उसका काफी डिमांड हो रहा था। आ, इसका एक और इंपॉर्टेंट पहलू नजर आया उसमें यह कि आगे क्वेश्चन आंसर में भी हमने आ, देखेंगे, इस चीज को समझेंगे कि बर्नियर के ये जो वृत्तांत लेखन है इससे कई सारे लोग प्रभावित भी हुए, है ना। जैसे मार्क्स का नाम आता है, बर्नियर ने जैसे यहाँ की स्थिति का वर्णन किया कि यहाँ भूस्वामित्व तो लोगों के पास नहीं है, इससे लोगों को समस्याएं हैं, दरिद्रता की चर्चा की। तो इससे कई सारे जो वहाँ के समाजशास्त्री थे उन्होंने इस चीज़ को पढ़ के नए नए सिद्धांतों की भी रचना की और इधर के दुनिया या समाज को समझने में मदद भी पाई। ये बात ठीक है कि बर्नियर की बहुत सारी बातें, बहुत सारे वृत्तांत आगे हम चर्चा करेंगे, यथार्थ से परे थे, सही नहीं थे, पर इस चीज का, इस, उस चीज को पढ़ने के लिए या उस चीज की मांग यूरोप में काफी देखी गई। बर्नियर ने अपने यात्रा वृत्तांत में मुगल कालीन रहन सहन, रीति रिवाज, युद्धों के बारे में जानकारी, ये सारी चीजें दी। अब मैंने आपको पहले भी सेशंस में चर्चा किया है कि जो भी यात्री यात्रा करने आए, तीन चार चीजें उनकी कॉमन रहती थी, जैसा हम फिर उसको चर्चा कर सकते हैं। जैसा वो अक्सर क्या क्या चीजों का वर्णन करते हुए दिखाई पड़ते थे, तो सामाजिक, <clears throat> ये अपने आंसर राइटिंग में आप इस तरह फ्रेम कर सकते हैं, ठीक है। बताइए और क्या क्या पहले बताया मैंने, आर्थिक, ठीक है, सांस्कृतिक, ठीक है, और धार्मिक और राजनैतिक और दार्शनिक और भौगोलिक, ठीक है जी, भौगोलिक यानी कि किस तरह की जमीन है, किस तरह की कृषि है, किस तरह की बारिश है, वैज्ञानिक, ठीक है, ये सारे लगभग इन पॉइंट्स को इन्होंने वर्णन करने का प्रयास किया है कि सामाजिक स्थिति क्या है, जात व्यवस्था क्या है, रहन सहन रीति रिवाज क्या है, ये तो सांस्कृतिक में आ जाएगा। आर्थिक पक्ष में कृषि कैसा है, व्यापार है कि नहीं है, संपन्नता कैसी है, राज शासन राजनीतिक में कैसा चल रहा है, दर्शन की स्थिति क्या है, भौगोलिक स्थिति क्या है, वैज्ञानिक पक्ष क्या है। तो ये सारी चीजें बर्नियर ने भी धीरे धीरे अपना प्रभाव डाला है। ये अलग बात है कि जब आप तीनों यात्रियों का कंपेरिजन करेंगे तो अलग अलग पक्ष में अलग अलग चीजें आएंगी। जैसे al biruni और ibn battuta ने आर्थिक पक्ष को मजबूत बताया है, लेकिन सिरे से खारिज कर दिया बर्नियर ने कि नहीं, आर्थिक यहाँ दरिद्रता है, कोई आर्थिक स्थिति यहाँ की ठीक नहीं है, ठीक है। तो उसने यहाँ के रीति रिवाज, युद्ध आदि के बारे में सारी जानकारी प्रस्तुत की है। उसने अपना विवरण किसी व्यक्ति विशेष के बारे में नहीं लिखा है, हाँ, लेकिन फिर भी उसने औरंगजेब, शाहजहां, इन लोगों की चर्चा थोड़ी की है। उसने शाहजहां की थोड़ी तारीफ की है, दारा शिकोह की थोड़ी तारीफ की है, लेकिन औरंगजेब की जो धार्मिक नीतियां थी, कट्टरता था, उसका उसका उन्होंने आलोचना किया है।
जो आखिर की घटनाएं थी उसका वर्णन किया है। उसने एक बड़ी रोचक चीजों के वर्णन किया है कि जो औरंगजेब के पुत्र थे उनके बीच जो सत्ता संघर्ष चल रहा था, जो गद्दी हथियाने के लिए भागदौड़ चल रही थी, जिसमें दारा शिकोह शामिल था, औरंगजेब शामिल था, उसका वर्णन किया है। उन्होंने औरंगजेब द्वारा शाहजहां को कैद किए जाने की बात कही है, विदेशियों के मुगल दरबार में आने की बात कही है और शिवाजी द्वारा सूरत लूट आदि की बात कही है। अब देखिए, जिस समय मुगल वंश चल रहा था, विशेषकर शाहजहां औरंगजेब के आसपास का समय, उस समय मराठा वंश भी अपने एक तरह से कह सकते हैं कि सबसे चरम पर था और वो भी बार बार प्रयास कर रहा था कि एक एक तरह से पूरे भारत में अपना साम्राज्य बनाया जाए। और आपको पता है कि उसके फिर चार टुकड़े हो गए, इंदौर के होलकर हो गए, फिर सिंधिया हो गए ग्वालियर के, और एक तो जो जो सतारा में था वो वहीं बेस रह गया, गायकवाड़ हो गए। तो बाद में वो भी चीज़ें छत बिछत हो गई, लेकिन शिवाजी का प्रयास बड़ा चल रहा था और मुगल अंपायर से टकराने का, उस चीज़ का भी वर्णन उन्होंने किया है। उसने अपने यात्रा वृत्तांत में तत्कालीन दो प्रमुख शहर आगरा <coughs> सॉरी आगरा और दिल्ली का वर्णन किया है, और ये यही दो महत्वपूर्ण शहर भी उस समय थे। बार बार राजधानियां भी बदली, कई बार आगरा से शासन चला, दिल्ली से शासन चला, और यही कारण भी रहा कि बर्नियर ने जो भारतीय शहर थे उनकी समृद्धि को नकारा है। बर्नियर ने कहा है कि जो ये शहर हैं ये शिविर के तरह हैं, शासन यहाँ रहता है तो चलते रहते हैं, फिर शासन के उठते ही ये शहर खराब हो जाते हैं, बिगड़ जाते हैं, कोई समृद्धता नहीं है इन शहरों में। जिसकी जिसके ठीक उल्टा लिखा है ibn battuta ने कि नहीं, शहर समृद्ध हैं। और शहरों के बारे में जो मूल्यांकन किया है बर्नियर ने, ये यथार्थ से परे है, शहरों की स्थिति ठीक थी। उसके द्वारा लिखा गया कि दारा शिकोह एक धर्म सहिष्णु व्यक्ति था और सभी धर्मों के प्रति सम्मान दृष्टिकोण रखता था। ये बात कई जगह से पुष्ट हुई कि दारा शिकोह का व्यक्तित्व ऐसा था। उसके द्वारा शाहजहां की कैद के बाद उसके पुत्रों के परस्पर संबंध के बारे में चर्चा की गई है कि शाहजहां को कैसे कैद कर लिया गया और क्या क्या समस्याएं आई। उसने फ्रांस प्रधानमंत्री कोलबर्ट को पत्र लिखा जिसमें भारत के विषय में जानकारी दे दी है। अच्छा, एक और रोचक बात बर्नियर के यहां से समझ में आती है। बर्नियर ने प्रधानमंत्री को पत्र लिखा, बर्नियर ने अपनी बातों को डायरी में छपवाया जिसे लोगों ने पढ़ा। तो बर्नियर का एक उद्देश्य रहता था, वो उद्देश्य ये रहता था कि जो मैं लिखूं इसे नीति निर्माता पढ़ें, जो नीति या पॉलिसी बनाने वाले लोग हैं पढ़ें और अच्छी पॉलिसीज बनाएं, चाहे वो भारत वाले लोग हैं चाहे वहां के लोग हों। वो बड़ी कटु आलोचना करता हुआ दिखाई देता है कि यार यहाँ तो बड़ी दरिद्रता है, यहाँ शासन कर जो है वो लोगों का शोषण कर रहा है, किसानों की स्थिति खराब है। तो बर्नियर का कुछ ऐसा मोटिव भी रहा। बर्नियर एक और दारा शिकोह और शाहजहां की प्रशंसा की है, दूसरी ओर औरंगजेब की धार्मिक नीतियों की आलोचना की है। बर्नियर ने मुगल समाज, हिंदू सभ्यता और संस्कृति, हिंदू समाज की वर्ण व्यवस्था के विषय में अपने वृत्तांत में उल्लेख किया है। तो वर्ण व्यवस्था पर तो al biruni ने भी बात की और इसने भी बात की है। और आगे चलकर ये सलाह भी देता रहेगा अंग्रेजों अपने यूरोपियों को कि आप जो है यहाँ की स्थिति को मत अपनाइएगा। अब भारत के विषय में क्या दृष्टिकोण रहा है, आइए देखते हैं। जिन चीजों की मैं चर्चा करता रहा हूं ये चीजें यहां मिलेंगी आपको। तो बर्नियर के यात्रा वृत्तांत की लेखन शैली की महत्वपूर्ण विशेषता पूर्व और पश्चिम का तुलनात्मक अध्ययन करना है। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात समझ लीजिए। वो हमेशा पूर्व और पश्चिम का एक तरह से तुलना करता है, यानी भारत की स्थिति और यूरोप की स्थिति, वहां के देशों की तुलना करता है और लगभग बार तुलना में वो यूरोप की स्थिति यहां से बेहतर बताता है। अपने यात्रा वृत्तांत में भारत की स्थिति को यूरोप की तुलना में दयनीय चित्रित किया है। जैसे मैंने आपको बताया ना कि वो बता रहा है कि यहाँ की स्थिति बड़ी खराब है और हर तरह से ये लोग पिछड़े हैं और इनको जो है स्थिति सुधारने की जरूरत है। उसने भारत को अपविकसित पूर्व के रूप में चर्चित किया है या अल्प विकसित रूप में भी उन्होंने चित्रित किया है। ibn battuta ने अपने विवरण में हर उस वस्तु को वर्णन में अपना वृत्तांत बनाया जिसके अनूठेपन ने उसे प्रभावित किया। अब ये एक कंपैरिजन देख लीजिए। ibn battuta, मैंने आपको पहले बताया कि ibn battuta जब कोई चीज बता रहा है तो उस, उसमें अनूठापन दिखाई पड़ रहा है, लेकिन जब ये जब फ्रांस्वा बर्नियर बताएगा तो यहां पर जो स्थितियां हैं, जो दयनीय है, जो दयनीयता है, जो समस्या है, वो ज्यादा बता रहा है। वो ये नहीं बता रही कि भारत में रोचक चीज है, भारत में अच्छी चीज है, ऐसा नहीं बता रहा है। लेकिन ibn battuta क्या है, हर चीज को रोचक रूप से प्रस्तुत करता था। बर्नियर यहाँ की क्या करता था, तुलना यूरोप से करके यहाँ की स्थिति के बारे में ज्यादा बताता था। उसके वृत्तांत से स्पष्ट होता है कि उसका प्रमुख उद्देश्य अपने विवरणों से नीति निर्माताओं और बुद्धिजीवियों को प्रभावित करना था, जिससे वो निर्णय ले सके कि क्या सही मानता है, जिसे वो खुद सही मानता था ऐसे निर्णय ले। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मैंने अभी आपको बताया। बर्नियर की हमेशा चाहत ये रहती थी कि जो मैं लिखूं उससे जो नीति बनाने वाले लोग हैं वो उन चीजों को पढ़ें और जो मैं सही मानता हूं वैसे निर्णय बनाएं। जैसे उसने सबसे ज्यादा बात की भूस्वामित्व की, उसने कहा यहां जमीनें जो हैं वो किसानों के पास तो है ही नहीं, तो किसान क्यों चाहेगा कि अच्छा उत्पादन हो, वो क्यों चाहेगा कि उत्पादन बढ़े, तो किसान मेहनत करना ही छोड़ देता है। इस पर बड़ी कटु आलोचना उसने लिखी थी। <clears throat> बर्नियर के ग्रंथ, अब बर्नियर का जो ग्रंथ है वो ये है travels in the Mughal empire, इसको ध्यान रखिएगा। उसके गहन प्रेक्षण, आलोचनात्मक अंतर्दृष्टि और गहन चिंतन की स्पष्ट झलक दिखाई देती है। तो एक समाजशास्त्री के रूप में वो बात करता हुआ दिखाई पड़ता है कि समाज में क्या स्थितियां गड़बड़ हैं, क्या होना चाहिए। निसंदेह यह ग्रंथ मुगल कालीन शासन, अर्थव्यवस्था, भूस्वामित्व, राजनीति को जानने का एक अच्छा ऐतिहासिक स्रोत माना जा रहा है। ये बात ठीक है। उसने अपने प्रत्येक वृत्तांत में मुगल कालीन भारत की तुलना तत्कालीन यूरोप से की है और प्रत्येक स्थिति में यूरोप को श्रेष्ठ दिखाने का प्रयास किया है। तो ये पॉइंट्स आप ध्यान रखेंगे <clears throat> कि उन्होंने क्या किया है। देखिए तीन चार पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं हर एक यात्री के बारे में मैंने बताया है। जैसे जब आप इब्न बत, जब आप al biruni की बात करेंगे तो उसके किताबुल हिंद की जो स्थिति थी, प्रश्न विवरण, फिर तुलनात्मक अध्ययन, अस्सी अध्याय, ये सारी चीजें। ibn battuta की रोचकता जो है, अनूठापन जो है, उस चीज को आप थोड़ा सा इंगित करेंगे और इसका आलोचनात्मक वर्णन और हर जगह यूरोप से तुलना करना, ये सारी चीजें आपने ध्यान रखना है और यूरोप को श्रेष्ठ दिखाने का प्रयास। ग्रामीण जनता और भूस्वामित्व के विषय में उसने बात की, जिसमें चर्चा आपसे अभी कर रहा था। बर्नियर का मानना था कि भारत और यूरोप में मौलिक भिन्नताएं हैं और यह है भारत में निजी भूस्वामित्व का अभाव है। अब यूरोप में क्या था जो भिन्नता वो दिखाना चाह रहा था, यूरोप में वो कहता था कि यहां क्या है, यहां पर निजी जो है भूस्वामित्व है, निजी भू निजी भूस्वामित्व कहां पर? यूरोप में। और निजी भूस्वामित्व से वो कहता था कि यूरोप के जो किसान हैं वो जानते हैं कि अपने अपने खेतों को वो अपने बच्चों को ट्रांसफर करेंगे, सारा लाभ वो खुद कमाएंगे, तो ज्यादा मेहनत करके ज्यादा उत्पादन कर रहे हैं। और भारत में वो क्या दिखाता था? भारत में उसको उसने देखा या वर्णन किया कि यहां क्या है, राजकीय भूस्वामित्व है। राजकीय यानी राजा के पास सारा भूस्वामित्व भू है, राजकीय भूस्वामित्व है। और इस राजकीय भूस्वामित्व के कारण जब किसान को ये पता ही नहीं है कि वो जमीन उसको मिलेगी, उसके आगे वाले पीढ़ियों को मिलेगी, तो वो क्यों प्रयास करे कि ज्यादा उत्पादन हो। इसलिए यहाँ के किसानों की स्थिति बहुत दयनीय है, श्रमिकों की स्थिति भी बहुत दयनीय है। बर्नियर का दृढ़ विश्वास था कि भूमि का निजी स्वामित्व राज्य और उसके निवासियों दोनों के लिए लाभदायक है, जबकि राजकीय स्वामित्व दोनों के लिए ही क्या है, हानिकारक है। तो ये मानता था कि राजकीय स्वामित्व या सरकारी स्वामित्व ठीक नहीं है, यानी जिसको कहते हैं ना private ownership and public ownership, तो उसका मानना था कि लैंड का प्राइवेट ओनरशिप होना चाहिए। बर्नियर का तर्क था कि राजकीय भूस्वामित्व के कारण भूधारक न तो उत्पादन बढ़ाने में रुचि रखते हैं और न दूरगामी निवेश, आगे कोई इन्वेस्टमेंट भी नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि उनको पता है कि भूमि का उत्तराधिकार उनको नहीं मिलेगा। तो ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि भारत में भूस्वामित्व को लेकर या भारत में भू पद्धति को या भू नीति को लेकर बर्नियर के क्या विचार थे, तो ये सारी चीजें आप इंपॉर्टेंट रूप से बता सकते हैं। ग्रामीण अंचल में किसानों की स्थिति का विवरण देते हुए बर्नियर ने लिखा कि हिंदुस्तान के साम्राज्य में विशाल ग्रामीण अंचलों में से कई केवल रेतीली भूमि है और बंजर पर्वत हैं। तो ये आकलन भी बर्नियर का बिल्कुल गलत दिखाई पड़ता है। ऐसा नहीं है कि भारत में रेतीले बंजर थे और कृषि नहीं थी, लेकिन उसने ऐसा विवरण किया है जो मैं आपको बता रहा हूं। कृषि योग्य भूमि का बड़ा हिस्सा श्रमिकों के अभाव में कृषि विहीन है। वो कहता था कि खेती हो, जमीन हो तो भी बंजर पड़ी है, क्योंकि श्रमिक नहीं है तो खेती कौन करेगा। इनमें से कई श्रमिक गवर्नर द्वारा किए गए बुरे व्यवहार के फलस्वरूप मर जाते हैं। गरीब लोग अपने लोभी स्वामी की मांग को पूरा करने में असमर्थ हैं, तो जीवन निर्वहन से वंचित कर दिया जाता है और बच्चों से हाथ धोना पड़ता है। इस प्रकार ऐसा लगता है कि अत्यंत निरंकुशता से हताश होकर किसान गांव छोड़कर चले जाते हैं। तो किसानों की स्थिति, श्रमिकों की स्थिति बहुत ही दयनीय बताई है। भूमि की स्थिति भी खराब बताई है कि कृषि हो पाता भी तो नहीं हो रहा है क्योंकि श्रमिक नहीं है, किसान नहीं है। तो ये स्थिति उसने वर्णन किया है। वर्नियर से स्पष्ट होता है कि वो राजकीय भूस्वामित्व का विरोधी था। ये चीज आप आंसर राइटिंग में इंक्लूड कर सकते हैं कि बर्नियर का विचार था कि जो सर, जो जमीनों का राजकीय स्वामित्व यानी सरकार के अंदर जमीनें रहे, इसका वो विरोधी रहता है। बर्नियर ने अपने वृत्तांत में भारतीय समाज का वर्णन दरिद्र लोगों का एक जनसमूह के रूप में किया है। उसने कहा कि भाई ये जो ये जो यहाँ के लोग हैं ये गरीब और दरिद्र लोगों का एक जनसमूह है, एक टुकड़ा है जिसे <clears throat> और जो अल्पसंख्यक बहुत अमीर हैं, यानी जो कुछ लोग हैं जो बहुत अमीर हैं वो शक्ति संपन्न वर्ग हैं और वो शोषण करते हैं लोगों का। उसका ये कहना था कि यहाँ दो वर्ग हैं, एक है शासक या संपन्न, संपन्न वर्ग जो बहुत छोटा, बहुत कम मात्रा में है, ठीक है, यानी जो जिसका एक तरह से कह सकते हैं आप कि इसकी जो जो मात्रा है वो बहुत कम है। और दूसरा वर्ग वो कहता है कि क्या है, दरिद्र, ठीक है, या शोषित वर्ग है। उसका यह स्पष्ट मानना था कि कोई मध्य वर्ग यहां है ही नहीं, कोई मिडिल वर्ग है ही नहीं। मध्य वर्ग क्या वो मानता था, यहां है ही नहीं, बर्नियर मानता था केवल दो वर्ग हैं। हालांकि बाकी यात्रियों के जो आप वृत्तांत देखेंगे और उस समय के और इतिहास देखेंगे तो यह आकलन भी गलत दिखाई पड़ता है, क्योंकि शिल्पकार, बुनकर, लोहार, बढ़ई, चिकित्सक, इस तरह के लोग थे जो अपना जीवन यापन ठीक से कर रहे थे, तो वो मध्य वर्ग के तौर पर थे, पर उसे ये स्वीकार करने को तैयार बिल्कुल नहीं था और मानता था कि जो जो बाकी लोग हैं वो शोषण का शिकार हैं। और उसने कहा कि भारत में मध्य की स्थिति के लोग नहीं हैं, यानी कि there is no middle class in the India. Bernier ने मुगल साम्राज्य के चित्रण एक ऐसे साम्राज्य के तौर पर किया जिसका शासक भिखारी और क्रूर लोगों का शासक था, जिसके शहर और नगर विनष्ट तथा खराब हवा से दूषित थे, खेत झाड़ीदार थे, दलदल से भरे हुए थे और सबका कारण था राजकीय भूस्वामित्व। देखिए, तो इसने बहुत बता दिया कि यहाँ भिखारी लोग हैं, दरिद्र लोग हैं, खेती की स्थिति खराब है, जमीन की स्थिति खराब है, सारी चीज़ों का एकमात्र कारण मानता था कि जो यहाँ पर जमीनें हैं वो सरकार के हाथ में हैं, इसलिए कोई ठीक से कृषि उत्पादन नहीं करता, कोई आगे के निवेश के बारे में नहीं सोचता और कोई इन चीज़ों पर इंटरेस्ट नहीं लेता। तो इस चीज़ को उसने बहुत क्लियरली बताया। आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि बताइए भारत, बर्नियर के अनुसार भारत में पनप रही गरीबी, दरिद्रता समस्याओं का मुख्य कारण वो किसे मानता है, तो राजकीय भूस्वामित्व। इस बात को आप बिल्कुल ध्यान रखेंगे, ठीक है, पब्लिक लैंड ओनरशिप। अब शहरों के बारे में उसने थोड़ा सा अपना विवरण दिया, उसको भी देख लेते हैं। तो बर्नियर ने अपने वृत्तांत में मुगल कालीन शहरों को शिविर नगर कहा है। This is very important, मैंने आपसे पहले भी कहा। शिविर नगर, शिविर किसे कहते थे? जब कोई मान लीजिए टुकड़ी होती थी या राजा का एक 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 गोल होता था जो कहीं पर रुकता था कुछ दिन, उसको शिविर कहा जाता था, है ना। जैसे आप कैंपिंग करने जाते हैं उसको शिविर कहते हैं। तो शिविर नगरों से आशय ऐसे नगरों से था जिनका अस्तित्व राजकीय शिविरों पर निर्भर करता, यानी कि राजा का शिविर अगर रुकेगा या राजा के वरद हस्त रहेगा तो वो शहर रहेगा, वरना शहर नष्ट हो जाएगा। उसका मानना था कि ये वे नगर थे जो किसी स्थान विशेष में राजकीय दरबार के आगमन के साथ अस्तित्व में आते थे और राजकीय दरबार के वहां से चले जाने से नष्ट हो जाते थे। जैसे मान लीजिए कोई शहर है जहां से शासन चल रहा है, राजा बैठ रहा है, राजधानी है तो शहर रहेंगे वरना शहर नष्ट हो जाएंगे। ये आकलन भी ठीक दिखाई नहीं पड़ता है क्योंकि इस समय भारत में कई सारे शहर थे, ऐसा है। तो बर्नियर के वृत्तांत से प्रतीत होता है कि वह राजकीय भूस्वामित्व के प्रश्न के भांति शहरी केंद्रों का विवरण भी यथार्थता से परे करता है। तो जिस तरह उसने राजकीय भूस्वामित्व की बात की है तो ऐसा नहीं था कि सारा राजकीय भूस्वामित्व था, लोगों के भी अपने जमीनें थीं, लोग उस पर कर चुकाया करते थे, करों का उगाही होता था। तो ये भी यथार्थता से परे दिखाई पड़ता है और जो शहरों के बारे में उसने बताया वो भी गलत दिखाई पड़ता है। समकालीन साक्ष्यों से ज्ञात होता है कि सत्रहवीं शताब्दी में नगरों की संख्या पर्याप्त थी। भारत में सत्रहवीं शताब्दी में संपूर्ण जनसंख्या का पंद्रह प्रतिशत भाग नगरों में रहता था। और ibn battuta ने खास करके चर्चा किया है कि शहर जो है वो संपन्न है। उसने क्या बोला? उसने बोला जिसके पास साधन है, कौशल है, इच्छा है, वो शहरों में अच्छा अवसर पाता है। शिल्पकारी है, वहां पे दस्तकारी है, व्यवसाय है, सारी चीजें हैं। तो दौलता दिल्ली बाद, दौलताबाद दिल्ली बाद आगरा, दौलताबाद दिल्ली आगरा, इस तरह के कई शहर थे और शहरों का अस्तित्व ठीक ठाक था। उसने ibn battuta ने यहाँ तक लिखा था कि गांव में जो कृषि की संपन्नता है, जो अधिशेष यानी एक्स्ट्रा प्रोडक्शन है, उससे शहरों का कारभार चलता है। ऐसा हो सकता है कि ibn battuta तुगलक वंश में आया, दिल्ली सल्तनत वाले काल में आया और ये मुगल काल के मध्य में आया, तो थोड़ा अंतर शासन से आया हो, पर जो इसने इतना एक तरह से कह सकते हैं कि हार्ड विवरण दिया है, ये यथार्थ नहीं दिखाई पड़ता। कई साक्ष्यों से स्पष्ट होता है कि सत्रहवीं शताब्दी में भारत के सभी प्रकार के नगर, उत्पादन केंद्र, व्यापारिक नगर, बंदरगाह नगर, धार्मिक केंद्र, इस तरह की स्थिति थी। और ऐसे नगरों के अस्तित्व से स्पष्ट होता है कि भारत में समृद्ध व्यवसायिक वर्ग अस्तित्व में थे, यानी एक अच्छा खासा मिडिल वर्ग भारत में था, मिडिल क्लास लोग रहते थे, ऐसा दिखाई पड़ रहा है। इसके अनुसार अलावा इसके चिकित्सक, अध्यापक, अधिवक्ता यानी वकील, चित्रकार, संगीतकार, सुलेखक, ये सारे लोग भी थे। तो ये क्या है? ये मध्य वर्ग ही तो हैं, ये अपना व्यवसाय ही तो कर रहे हैं या कुछ ना कुछ काम तो कर रहे हैं जो शहरों में स्थापित होंगे। तो इसलिए ये जो इनका विवरण है ये ठीक दिखाई नहीं पड़ता है। एक और इंपॉर्टेंट और आखिरी चीज महत्वपूर्ण रूप से बर्नियर ने चर्चा की, जैसे ibn battuta ने संचार प्रणाली, डाक प्रणाली की चर्चा की, <clears throat> ऐसे ही इन्होंने सती प्रथा का विवरण देखा है, सती प्रथा को आंखों देखा हाल देखा और इसे बहुत हार्शली क्रिटिसाइज किया है। तो लेखकों ने कुछ चीजों का वर्णन करने में अधिक रुचि दिखाई है जो अवसादजनक या यूरोपीय समाज से भिन्न दिखाई दे। तो ये चीज तो यूरोपीय समाज से भिन्न थी, तो बर्नियर ने भी ऐसा किया है। महिलाओं से किए जाने वाले जो व्यवहार है, उस व्यवहार की आधार पर वो भारत और यूरोप के बीच तुलना करते थे। उनको लगता था यूरोप में महिलाओं की स्थिति बड़ी अच्छी है, महिलाओं के साथ अच्छा व्यवहार किया जाता है, और भारत में जब वो सती प्रथा जैसी चीज देखते थे तो उनके आधार को बल भी मिलता था। तो बर्नियर भारत में प्रचलित सती प्रथा के प्रति आकर्षित हुआ। उसने सती प्रथा के वर्णन को अपने वृत्तांत का हिस्सा बताया और इसे कुप्रथाओं में घृणित प्रथा बताया। तो ठीक बात भी है। और इस प्रथा के तहत पत्नी अपने मृत पति के साथ कहाँ बैठ जाती, बैठ जाती थी? चिता पर बैठ जाती थी और उसे जला दिया जाता था। <clears throat> बर्नियर ने अपने वृत्तांत में इस प्रथा के विषय में लिखा कि कुछ महिलाएं अपनी स्वेच्छा से मर जाती हैं और कुछ को जबरदस्ती सौ पर बिठा दिया जाता है, बाध्य कर दिया जाता है। उसने कुछ आंखों देखी चीजें भी बताई और निश्चित तौर पर बर्नियर ने इन चीजों का विस्तृत चर्चा किया है। तो इस तरह हमने फ्रांस्वा बर्नियर की पूरी जो वृत्तांत, यात्रा वृत्तांत है, उसका एक संक्षेप विवरण देखा। हमने देखा कि दो तीन चीजें यहाँ से प्रमुख रूप से निकल कर आई। एक तो वो बहुत ही कटु आलोचना कर रहा है यहाँ के भू स्थिति, भू राज, भू नीति के बारे में, यहाँ के किसानों के बारे में, श्रमिकों के बारे में, शासन के बारे में, और travel into the Mughal empire उसकी जो पुस्तक है उसमें सारी चीजें हैं। तो I hope कि ये छोटे छोटे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और इससे पहले जो किताबुल हिंद और रिहला वाली चीज़ हमने देखी थी, इनका एक, एक तुलनात्मक अध्ययन भी आपको समझ में आएगा। मैंने हर सेशन में तुलना करके बताया भी है। कोई डाउट, कोई परेशानी हो तो अभी कमेंट बॉक्स में बताइए, और अगर आपको टॉपिक समझ में आ गया हो तो भी अपना फीडबैक जरूर दीजिए।
एक और खास बात ध्यान रखिए, आप सारी चीजों को एक जगह आसानी से पढ़ सकें, इसलिए मैग्नेट ब्रेन्स ने आपने एक वेबसाइट भी तैयार की है www.magnetbrains.com। इस पर आकर आप हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम कुछ भी सेलेक्ट करके पढ़ सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपने CBSE seven to twelve Hindi select किया, क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी। मान लीजिए क्लास ट्वेल्व आपने सेलेक्ट कर लिया तो यहाँ गणित, इतिहास, राजनीति विज्ञान, भूगोल, अर्थशास्त्र जैसी महत्वपूर्ण विषयों की पढ़ाई आप कर लेंगे। आपको यहाँ पर पूरे सिलेबस का एक ओवरव्यू बताया जाता है, फिर सभी चैप्टर का कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, फिर छोटे छोटे topic wise videos, MCQs, NCERT solution, previous year question, सारी चीजें आपको यहाँ पर डिटेल में समझाई जाती हैं। और एक साथ आपको जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपका चैप्टर इस तरह से शुरू हो जाएगा, आप यहाँ से पढ़ाई कर लेंगे। और आप कहीं भी पढ़ाई करें, हमारे वेबसाइट पे, ऐप पे या यूट्यूब पर, ये सौ परसेंट मुफ्त है। तो आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए ताकि हम और लोगों तक पहुंच सकें और आप सभी की शिक्षा को निःशुल्क रूप से और आसान बना सकें। तो मिलते हैं स्टूडेंट अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत ध्यान रखिए। Take care, bye bye.